Disclaimer, we are not SEBI registered.
नमस्कार फ्रेंड, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे channel gain again by Aman पर। आज इस वीडियो के अंदर बात करूंगा seacoast shipping के शेयर के बारे में। बहुत सारे वीडियोस में मैंने इसको कवर किया है और अगर देखा जाए तो कंपनी का शेयर दो रुपये से लेकर तीन रुपये चालीस पैसे की ही बाउंड्री रेंज में वर्क करता हुआ नज़र आता है। सो, बहुत सारे आप लोगों के सवाल आते हैं कि कंपनी को मैं काफ़ी हायर प्राइस से होल्ड करके बैठा हुआ हूँ सर, और वहाँ पे अगर देखा जाए तो कई लोग दस रुपये के प्राइस पे इसे बाय करके बैठे हुए हैं, काफ़ी पुरानी होल्डिंग है उनके पोर्टफोलियो में। सो, उन लोगों को क्या करना चाहिए, ये सारी जो अपडेट है मैं इस वीडियो के अंदर कवर करूँगा, आप सबके क्वेश्चंस को कवर करूँगा और कंपनी अगर देखा जाए तो कंपनी का फंडामेंटल्स भी इसमें बात करने वाला हूँ। तो आशा करता हूँ वीडियो के अंत तक बने रहें एक क्लियर कट पिक्चर के लिए कि यहाँ से बाइंग अपॉर्चुनिटीज़ हैं या फिर हमें होल्ड करना चाहिए या फिर वेट एंड वॉच करना चाहिए। ये सारी बातें इस वीडियो के अंदर होगी। चलिए करते हैं वीडियो की शुरुआत। जो भी वीडियो पे नए हैं वो वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए आ जाते हैं कंपनी के फाइनेंशियल्स के ऊपर। सो seacoast shipping की अगर मार्केट कैप की बात करूँ मैं तो मार्केट कैप बहुत ही ज़्यादा छोटा है, एक सौ तिरपन करोड़ का मार्केट कैप रखने वाली कंपनी है। It means micro cap type की कंपनी है। भयंकर रिस्क हो सकते हैं ऐसी छोटी कंपनीज़ के अंदर, क्योंकि मार्केट अगर गिरावट होती है तो गिरावट में ये शेयर बहुत ज़्यादा गिरने के चांस होते हैं। और अगर देखा जाए तो इस शेयर के अंदर अपर सर्किट और लोअर सर्किट्स का ही गेम देखने को मिलता है। अगर पीई भी देखेंगे तो दस के पीई पे कंपनी ट्रेड कर रही है। वहीं पे अगर प्रमोटर होल्डिंग देखेंगे तो एक अच्छी खासी प्रमोटर होल्डिंग इस कंपनी के अंदर देखने को मिलती है। चौवालीस परसेंट की प्रमोटर की होल्डिंग है। कंपनी का सेल्स ग्रोथ दो सौ परसेंट तक का देखने को मिल रहा है। आर ओ ई छब्बीस और आर ओ सी अट्ठाईस का देखने को मिल रहा है। प्रॉफिट ग्रोथ भी चार सौ परसेंट से ज़्यादा की है। अब कंपनी के मार्केट कैप के अकॉर्डिंग अगर डेट देखेंगे तो कंपनी के ऊपर कर्जा थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिलेगा। अट्ठाईस करोड़ का कंपनी के ऊपर कर्जा देखने को मिलता है। कंपनी की अगर मैं बात करूँ तो कार्गो से रिलेटेड वर्क करती है कंपनी और इनके क्लाइंट्स बेस में भी रिलायंस और अडानी जैसे बड़े नाम्स भी आपको देखने को मिलेंगे। सो शिपिंग सर्विसेज प्रोवाइड करने वाली ये कंपनी काफ़ी ज़्यादा फंडामेंटली स्ट्रांग नज़र आती है, बस डेट थोड़ा सा ज़्यादा कंपनी के ऊपर देखने को मिलता है। अब दूसरी बात है कि कंपनी में इतनी ज़्यादा गिरावट क्यों देखने को मिल रही है। As compare to previous quarter, इस क्वार्टर में कंपनी के जो रिजल्ट्स थे वो थोड़े से डिसअपॉइंटिंग रहे हैं, क्योंकि कंपनी लगातार जो है ज़बरदस्त प्रॉफिट्स दर्ज कर रही थी। इस बार प्रॉफिट्स के अंदर पिछले क्वार्टर के अकॉर्डिंग थोड़ा सा गिरावट देखने को मिला, जिसकी वजह से कंपनी का शेयर अगर देखा जाए तो एक ही बाउंड्री रेंज में वर्क करता हुआ नजर आ रहा है। तो इसमें ज़्यादा पैनिक क्रिएट करने वाली बात नहीं है और जो लोग हायर प्राइस में हैं उसे मैं जो हूँ यहाँ से एवरेज करने की भी सलाह बिल्कुल नहीं देने वाला हूँ, because अगर देखा जाए तो कंपनी का जो आने वाला क्वार्टर है वो कैसा होगा वो हमें नहीं पता। जैसे ही क्वार्टरली रिजल्ट्स अनाउंस होंगे, अगर क्वार्टरली रिजल्ट्स काफ़ी धमाकेदार आते हैं तो फिर थोड़ी सी एक बाइंग अपॉर्चुनिटीज़ देखने को मिल सकती है, छोटी मोटी क्वांटिटी। ऐसा कोई बड़ा अमाउंट लगा के चलने वाला बिल्कुल शेयर नहीं है। Small cap, micro cap, penny stocks जो होते हैं भयंकर रिस्क स्टॉक्स होते हैं। इनमें जो है वेल्थ क्रिएट होने की और वेल्थ डिस्ट्रॉय होने की पूर्णतः क्षमता होती है, ठीक है। तो आप जो है अपने स्टॉप लॉस मेंटेन करें और अपने रिस्क पे ही थोड़ी मोड़ी क्वांटिटी लगा के चल सकते हैं। सो, अगर देखेंगे तो कंपनी में का share holding pattern okay okay देखने को मिलेगा। प्रमोटर्स के पास अच्छा खासा स्टेक है जो कि जून 2022 में बावन परसेंट के ऊपर था, लेकिन इस बार चौवालीस परसेंट पे आया है। ये भी एक पॉइंट नोट करने वाली बात है कि प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग्स को धीरे धीरे थोड़ा सा गिराया ज़रूर है। क्वार्टरली रिजल्ट्स अब आप लोगों को एक बार थोड़ी बार दिखा देता हूँ। तो कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स देखेंगे तो मार्च 2023 में 115 का जो सेल्स प्रेजेंट किया था कंपनी ने और अभी जून 2023 में 99 का तो सेल्स में थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिली। वहीं पे प्रॉफिट्स के अंदर अगर देखेंगे तो प्रॉफिट्स के अंदर एक जंप देखने को मिल रही है। बिकॉज अगर देखा जाए तो कंपनी का जो है एक्सपेंस वो यहाँ पे कुछ नहीं देखने को मिल रहा और इंटरेस्ट और, और ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी अच्छा खासा आता हुआ नजर आया। इसकी वजह से यहाँ पे जो प्रॉफिट है वो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में ईपीएस सुधरता हुआ नजर आया है। सेल्स के अंदर थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिली है। प्रीवियस क्वार्टर अगर बेहतरीन रिजल्ट प्रेजेंट करता है कंपनी तो फिर एक अच्छा बाउंस बैक इसमें देखने को मिल सकता है। पर ये नोट करने वाली बात है कि कंपनी जो है अगर प्रॉफिट्स दिखाती भी है तो ये अपर सर्किट और लोअर सर्किट्स में ही जाती हुई नज़र आती है। सो थोड़ा सा रिस्की स्टॉक बहुत ज़्यादा है, तो बिल्कुल पैनिक क्रिएट करने वाला नहीं है। जिसके पास ज़्यादा होल्डिंग है वो एक बाउंस में अच्छे खासे बाउंस में निकलने की कोशिश करें, चार रुपये पाँच रुपये की रेंज में वो एक अच्छा खासा जोन है, वहाँ से फिर प्रॉफिट बुकिंग ज़बरदस्त आ सकती है। तो ये थी इस पर अपडेट। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई हो। वीडियो अगर पसंद आई हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को करो सब्सक्राइब। मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।